हेलो एवरीवन, ओम नमः शिवाय, JAI BHOLENATH। कैसे हो आप सब लोग? आशा है कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। जो रीडिंग हम करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि आपके पर्सन की जो रात की नाइट की स्ट्रॉन्ग फीलिंग है वो क्या होने वाली है आपके लिए। तो ये एक जनरल टाइमलेस रीडिंग है, तो इस जनरल टाइमलेस रीडिंग को आप लोग कभी भी देख सकते हो। Let's see, let's start कि आपके पर्सन की रात की स्ट्रॉन्ग एनर्जी आपके लिए क्या होने वाली है, वो रात को आपके लिए क्या सोचने वाले हैं। पहला हमारे पास है पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी और एरीज सजिटेरियस लियो है। सो, ऐसा लग रहा है जैसे कि रात को कहीं ना कहीं जिस दिन भी आप रात में देख रहे हो, मैं उस दिन की एनर्जी आपको बोल रही हूँ। रात में मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत ज़्यादा ही बार बार अपना फ़ोन चेक करेंगे। अगर आपको ब्लॉक करके रखा है तो अनब्लॉक करके देखेंगे, you know बार बार आपके ऊपर नज़र रखने की कोशिश करेंगे, ट्राई करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन जो है वो आप तक पहुँचने की बार बार कोशिश करेंगे, ठीक है, और रीच आउट करने की कोशिश करेंगे। वो देखेंगे कि आपकी थॉट्स क्या है, आप क्या कर रहे हो, ऑनलाइन हो या फिर आप सो गए हो, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपके पर्सन वो सारी चीज़ें बहुत सोचने में टाइम व्यतीत कर देंगे और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो अपना पावर शो करेंगे, वो ज़बरदस्ती you know आपकी लाइफ में इंटरफेयर करने की कोशिश करेंगे। कहीं ना कहीं वो ज़बरदस्ती आपके बारे में नॉलेज लेने की कोशिश करेंगे। वो बोलेंगे कि मुझे तुम्हारे बारे में ये जानना है तो जानना है, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट हमारे पास है ace of water, Cancer Scorpio Pisces. तो एस ऑफ वाटर के साथ ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है वो रात को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ही इमोशनल फील करेंगे आपको लेके, आपके लिए। उनके दिल में जो है एक्चुअली में चीज़ें ऐसी ही है, मतलब वो बहुत इमोशनल है आपको लेके, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ों को ज़्यादा दिखाते नहीं हैं, कहीं ना कहीं वो ज़्यादा चीज़ों को शो शोबाजी नहीं करते हैं, उनको वो चीज़ नहीं पसंद है। लेकिन इतना ऑनेस्ट चीज़ इतना ज़रूर है कि ये पर्सन आपको रात को इमोशनली बहुत ज़्यादा कनेक्टेड आपके साथ महसूस करते हैं। जिस तरीके से रात में you know आप लोग बात करते थे, जिस तरीके से आप उनको कुछ भी हो जाए आप उनका टाइम उनको देते थे, उसी तरीके से उनको फिर से वो चाहिए होगा। कहीं ना कहीं उनका ज़िद एक, उनका दिल एक ज़िद पकड़ के बैठ जाएगा कि मुझे ये पर्सन, मुझे ये बंदा है, फिर मुझे ये बंदी चाहिए ही चाहिए अपने लाइफ में, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये आपको भी इमोशनल करने की कोशिश करेंगे। खुद इमोशनल होने के साथ साथ ये आपको भी बहुत ज़्यादा इमोशनल होने की कोशिश करेंगे, आपके साथ भी बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं चीज़ों को लेके कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आप उनका शायद रात को एक इमोशनल साइड देखोगे कि किस तरीके से अगर उनका मन हो तो वो कैसे आते हैं बात करने के लिए, ठीक है, क्योंकि आप हमेशा आपका मन होता है तो वो इग्नोर वगैरह कर देते हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आज रात कहीं ना कहीं वो आपके पास लौट के आएंगे, दौड़ के आएंगे, ये अपनी इमोशंस बताने के लिए, अपनी फीलिंग्स को बताने के लिए, ज़ाहिर करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? नेक्स्ट हमारे पास है नाइट ऑफ वॉन्ड्स की energy. So knight of wands के साथ मुझे कहीं ना कहीं यहाँ पे ऐसा लग रहा है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स के साथ मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि एक्शन होगा, ठीक है। आ, कुछ आर्गुमेंट्स आप दोनों के बीच में हो सकता है, ये मैं एक वार्निंग दे देती हूँ। अगर दोनों साथ में बात करते हो आज रात को करोगे तो थोड़ा सा देख संभाल के, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि दोनों के बीच में थोड़ी सी आर्गुमेंट्स, थोड़ी सी अनबन, ये चीज़ें थोड़ी हो सकती है, तो इसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अदरवाइज़ मुझे एक्शंस की चीज़ दिख रही है, ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन एक्शन लेंगे, सोचेंगे आपके बारे में, ठीक है। बहुत टाइम से अगर आप दोनों के बीच में कोई बातें, कोई चीज़ें बिल्कुल रुक गई थी, ठीक है, बहुत टाइम हो गया, मतलब रुक गई है, दोनों एक दूसरे से बिल्कुल बात नहीं कर रहे हो, तो मुझे एक्शन के कार्ड दिख रहे हैं। हो सकता है रात को वो आए, मैसेज करे, कॉल करे, आपके साथ बात करे और नेक्स्ट डे जो है वो बिल्कुल उड़न छू हो जाए, ठीक है। मतलब मुझे स्टेबिलिटी तो नहीं दिख रही है कि अगर रात में आते हैं तो स्टेबिलिटी, कमिटमेंट तो मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन प्यार से बात करना और तुम मेरी ज़रूरत हो, ये चीज़ें शो करना वो बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। अगर आप दोनों कहीं ना कहीं नाइट स्टे आपने कभी भी किया है, आप एक दूसरे के साथ, कहीं ना कहीं ये पर्सन उसको बहुत मिस कर रहे हैं। कैसे एक दूसरे को पकड़ के सोना, एक दूसरे को हग करना, एक दूसरे को you know जो रोमांटिक थॉट्स जो भी होते हैं उनके दिल में जो भी फीलिंग्स थी उस वक्त, आपके दिल में दिल में जो भी फीलिंग्स था उस वक्त, कहीं ना कहीं ये पर्सन उस चीज़ को बहुत ज़्यादा मिस करेंगे, उस चीज़ को बहुत ज़्यादा ही याद करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जो है वो कुछ ना कुछ तो वो करेंगे। हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए वाले इंसान वो मुझे नहीं दिख रहे हैं। कुछ ना कुछ वो जुगाड़ लगाएंगे आप तक पहुंचने के लिए, आपके साथ बात करने के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास क्या है, द डेथ एनर्जी है, ट्रांसफॉर्मेशन मुझे दिख रही है यहाँ पे, ठीक है, स्कॉर्पियो एनर्जी है। So I can see a strong transformation here. और ट्रांसफॉर्मेशन के साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि uh, ये पर्सन कहीं ना कहीं अपनी डिसीजन को चेंज करने वाले हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं मुझे ये चीज़ दिख रही है। देखो आप दोनों का जो सिचुएशन है ना, वो सिचुएशन चेंज होगा, बेहतर होगा। आपको सोचने की बहुत टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक चीज़ मुझे बहुत स्ट्रांगली यहाँ पे दिख रही है कि सिचुएशन यहाँ पे है कुछ और एक्चुअली में रियल में कुछ और है, ठीक है। मतलब ये कि हो सकता है कि आप दोनों का ऐसा दिख रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि रिलेशनशिप का फ्यूचर नहीं है या फिर रिलेशनशिप का फ्यूचर बहुत डिफ़िकल्ट है, लेकिन मुझे जो यहाँ पे दिख रहा है वो ये कि एक मतलब एक ऐसी फेज से जब आप निकल जाओगे ना, जो फेज़ आपको तकलीफ़ दे रही है, ठीक है, सॉरी, ऐसे फेज़ से जब आप निकल जाओगे ना, जो फेज़ आपको तकलीफ़ दे रही है, तो उसके बाद जो है बिल्कुल स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव चीज़ें, तो मुझे आप दोनों के रिलेशनशिप का ना वो पार्ट दिखाई दे रहा है। हो सकता है अभी आप दोनों को ये लग रहा है कि हम दोनों बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन से गुजर रहे हैं, बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन अभी हमारा एक दूसरे के साथ चल रहा है, लेकिन ऑनेस्टली विथ क्लैरिटी मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन जो है, क्लैरिटी के साथ मुझे ये दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना, उन अपने आप ही बहुत सारी चीज़ें सही हो जाएगा। अगर आज रात वो आपके पास आते भी हैं, लड़ाई झगड़ा होता भी है, तो भी आप दोनों के रिश्ते में चेंज आएगी और तो भी आपके रिश्ता पॉजिटिव की तरफ ही जाएगा। मुझे ऐसा नहीं दिख रहा है चीज़ें कुछ नेगेटिव होता हुआ या फिर चीज़ें कुछ डिफ़िकल्ट होता हुआ। मुझे ऐसा लग रहा है कि चीज़ें पॉजिटिव होगी, जैसे है वैसा नहीं होगा। बस डरना बंद कीजिए, आप दोनों ही डर रहे हो शायद, वो आप बंद कर दीजिए, चीज़ें अपने आप जगह पे फॉल हो जाएगी, प्लेस्ड हो जाएगी, ठीक है। हम्म नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे है फाइव ऑफ स्वॉर्ड। कुछ कमिट करते हुए मुझे आज ये दिख रहे हैं। कमिट करते हुए मतलब ये कि अपनी गलती का कमिटमेंट करते हो कि हाँ मुझसे ये गलती हुई है, जाने अनजाने में ही सही मैंने ये गलती किया है, अब इसको मैं सही करने के लिए क्या कर सकता हूँ तुम ही बताओ, ठीक है। मतलब इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है।
ठीक है। आपके पर्सन मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो हैं, देखो एक होता है ना कि आपके साथ पॉलिटिक्स किया और आपके साथ चीटिंग किया, उसका वो मुंह से ही कन्फेस करेंगे। रात को जब बात होगी ना, आप अगर बिल्कुल कड़वे शब्द में उनसे पूछोगे या फिर कड़वाहट के साथ उनको पूछोगे तो कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है वो उस चीज़ को कमिट करेंगे कि हाँ मुझसे ये गलती हुई थी। अगर कोई गलती आज तक आपने पर्दे पे डाल के रखा है, चुप होके रखा है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो उस चीज़ को भी एक मतलब कन्फेस करेंगे कि हाँ मुझसे ये गलती हुई थी। इस तरीके से मुझे डिफ़िकल्ट सिचुएशन दिख रही है। कुछ चीज़ें मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपको भी सामने झुकाने की कोशिश करेंगे। आज रात को ना वो कुछ ऐसी आर्गुमेंट करेंगे या फिर कुछ ऐसी बातें बोलेंगे, अगर आप उनकी गलती को पॉइंट आउट करोगे तो वो इस तरीके से आपकी गलती को पॉइंट आउट करेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको फील होगा कि शायद मैंने गलती किया है, ठीक है, शायद मेरी गलती है। इस तरीके से आ, मुझे दिख रही है सिचुएशन, ठीक है। वो आपको मैनिपुलेट कर देंगे, वो आपको कहीं ना कहीं खुद कुछ एक्सेप्ट करेंगे, आपको कुछ एक्सेप्ट करवाएंगे, समझ रहे हो? हाँ मेरे से गलती हुई है और तुमसे भी हुई है, मैं अगर माफ़ी मांग रहा हूँ या फिर रही हूँ, तुम भी वो करो। ये पर्सन वो चीज़ करेंगे, दिमाग से खेल जाएंगे। तो रात को तो इनका बहुत तगड़ा वाला प्लान मुझे दिख रहा है, तो थोड़ा सा संभाल के। नेक्स्ट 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 हमारे पास क्या है? आंसर अराइविंग, ओके। जो लोग बिल्कुल नो कांटेक्ट सिचुएशन में हो, बहुत टाइम से बात नहीं हो रही है पार्टनर से, ठीक है, हर एक कोशिश कर रहे हो कि थोड़ा बात हो जाए, थोड़ा सा ये हो जाए, वो हो जाए, ठीक है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपके लाइफ में आंसर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, आपके फ़ोन कॉल बजना स्टार्ट हो जाएगा, इनके साइड से कांटेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, इनके साइड से एक्शन आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इनका कॉल ये आपका कॉल पिकअप करना स्टार्ट करेंगे, मतलब कुछ सडनली कुछ एंजलिक हो सकती है। जैसे होता है ना कि एंजल ब्लेसिंग्स करते हैं तो कुछ बहुत पॉजिटिव चीज़ें होती है, तो आ, उसी तरीके से चीज़ें मुझे दिख रही है, ठीक है।
आंसर अराइविंग, बहुत सारी चीज़ों के आंसर्स। अगर आप ये भी थे कि मैं क्या करूँ, मैं इस रिश्ते में और वेट करूँ या फिर मूव ऑन करूँ, एक थॉट आपका अगर ये भी था ना, तो ऑनेस्टली मैं बोलूँगी कि अम, आपको वो चीज़ का भी आंसर मिल जाएगा, ठीक है, वो चीज़ का भी आपको आंसर मिल जाएगा। इन, इनसे बहुत सारे जवाब मिलेंगे आज आपको, आज रात अगर आपकी बात होती है तो। नेक्स्ट हमारे पास है you are worth of love. ये बहुत मीठे शब्द आपके पार्टनर आपको बोलेंगे, ठीक है, बिल्कुल मीठे मीठे शब्द आपके पार्टनर आपको बोलेंगे कि तुम प्यार के हकदार हो, ठीक है, तुम प्यार के हकदार हो, तुम you know you deserve love. जितना प्यार तुमने मुझे दिया है कहीं ना कहीं उतना ही प्यार तुम डिज़र्व करते ही करते हो मुझसे। यहाँ पे ऐसा लग रहा है, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि, अम, आपके पर्सन आपको कोई फ्लावर का, अम, वो फ़ोटो भेज सकते हैं या फिर रोज़ का फ्लावर एक दूसरे को देना बड़ा पसंद है, रोज़ रिलेटेड कुछ बात हो सकती है, ठीक है, इस तरीके से। या फिर एक दो दिन से आप रोज़ फ्लावर बहुत अपने इर्द गिर्द देख रहे हो, तो ये भी एक साइन है कि, अ, लाइक ये पर्सन भी कहीं ना कहीं चाहते हैं आपको प्यार देना और वो भी कहीं ना कहीं मन में सोचते हैं you deserve love, ठीक है। आप देखो कहीं ना कहीं उनको ये भी पता है कि वो तो बेकार में ही आपको परेशान कर रहे हैं, आप तो प्यार के हकदार हो, रिस्पेक्ट के हकदार हो, राइट। नेक्स्ट हमारे पास है स्टेबिलिटी। हम्म, ये कमिटमेंट को शो करता है। अगर आपका बहुत इम्बैलेंस होकर चीज़ें चल रही है तो कुछ लोगों को आज रात ही आपके पार्टनर की तरफ से कमिटमेंट मिल जाएगा या फिर हम शादी करेंगे, फ्यूचर का कुछ, अ, सोच मिलता हुआ मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। ऐसा कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि, अम, फ्यूचर प्लान आप दोनों मिलके साथ में आज करोगे, ठीक है। चीज़ें इतनी अच्छी हो जाएगी, इतनी बेहतर हो जाएगी, आज रात आपके पर्सन और आप मिलके फ्यूचर प्लानिंग करोगे, फ्यूचर के बारे में बात करोगे, ठीक है, पॉजिटिव होगी काफ़ी चीज़ें। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, लिव इन द मोमेंट। आज रात तगड़ा बात होगी आप दोनों की और कहीं ना कहीं आप दोनों उस मोमेंट को बहुत एंजॉय करोगे, आप दोनों ही उस मोमेंट को बड़ा ही फ्रूटफुल मानोगे, आप दोनों ही सोचोगे कि ये टाइम बड़ा फ्रूटफुल है, हम दोनों ही एक दूसरे के साथ you know टाइम शेयर करते हैं। मतलब ये कि दोनों ही, दोनों को ही एक लेवल तक खुशी महसूस होगी, दोनों को ही एक लेवल तक एक हैप्पीनेस महसूस होगी। दोनों जियोगे, एक दूसरे को किस तरीके से इमोशनल सपोर्ट दिया करते थे, दोनों जियोगे, ठीक है, उस मोमेंट को, उस वक्त को। सो दैट्स इट गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई, और अगर आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye guys.